एच इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी की ओर से किए गए रास्ते के काम में धांधली से हो रही दुर्घटनाओं में अनेक वाहन चालकों को जान गंवानी पड़ रही है।
तीन साल पहले ही इस राष्ट्रीय महामार्ग का एच जी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी ने किया गया था, जिस पर करोड़ों रुपए केंद्रित रास्ते परिवहन विभाग की ओर से किए गए थे। पर काम करते समय कंपनी ने नियमों की अनदेखी कर इस काम को पूरा किया। काम पूरा होते ही इस रास्ते के बीचों बीच में बड़ी दरारें आई और गड्ढे गिरने से छोटे बड़े वाहन चालक इस रास्ते पर दुर्घटना होने से अब तक 50 से 60 लोगों की जान इस दुर्घटना में गई, जबकि 30 से 40 लोग अपाहिज हुए हैं। अनेकों जगह अधूरा काम छोड़कर कंपनी ने लोगों के लिए मुसीबतें पैदा की है। काम करते समय नियमों को अनदेखा कर रास्ते का काम करने से लोगों की मुसीबत दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है। ना तो दिशा दर्शक फलक लगाए गए हैं, ना ही दुर्घटनाग्रस्त स्थलों पर, जिसकी वजह से आए दिन यह दुर्घटनाएँ होती रहती है। इस बारे में अनेकों बार संबंधित विभाग को पत्र व्यवहार कर सूचना दी, पर ना तो कंपनी प्रशासन और ना ही इस विभाग के आला अधिकारी इस ओर ध्यान देने के लिए तत्पर है। जबकि समस्याएँ होते हुए भी अधिकारी इन समस्याओं को सुलझाने के लिए किसी भी तरह का प्रयास करते दिखाई नहीं दे रहे। आखिरकार आज सोमवार को छत्रपतिशिवाजी महाराज चौराहा पर नागरिकों ने चक्का जाम आंदोलन कर इस विभाग के खिलाफ रोष जताया। इस आंदोलन में शहर के ज्यादा से ज्यादा लोग शामिल होकर कंपनी प्रशासन और केंद्रीय रास्ते परिवहन विभाग के अधिकारियों के खिलाफ रोष प्रकट करते दिखाई दिए। जैसे ही आंदोलन की शुरुआत की गई, सावनेर पारशिवनी रामटेक मार्गों पर वाहनों की लंबी लंबी कतारें दिखाई दे रही थी, जहां के वहां वाहनों के पहिए थम गए थे, जिसके चलते पारशिवनी पुलिस के आला अधिकारी राहुल सोनोने ने परिस्थिति को देखते हुए भारी पुलिस बंदोबस्त किया था। वहीं आंदोलन की दुर्घटना तीव्रता को देखते हुए केंद्रीय रास्ते परिवहन विभाग के आला अधिकारियों को घटनास्थल पर बुलाया गया। लोगों ने यहाँ की समस्याएँ अधिकारियों के ध्यान में लाकर अधिकारियों ने पूरे रास्ते का निरीक्षण कर जहां जहां समस्या है वहां वहां की समस्या हल करने का तत्काल आदेश दिया। कंपनी की ओर से इस रास्ते पर होने वाले दुर्घटना में जख्मी घायल लोगों को तत्काल अस्पताल पहुंचाने के लिए सुविधा निर्माण हो, इसके लिए एक एम्बुलेंस उपलब्ध कराई, जो कि नियमानुसार यहाँ पर उपस्थित रहना जरूरी थी, मगर पिछले तीन सालों से यहाँ पर एम्बुलेंस नदारत रही। तीन साल से यहाँ पर एम्बुलेंस नहीं होने से अनेकों दुर्घटनाओं में घायलों को अपनी जान गंवानी पड़ी। ना ही उन्हें जल्द से जल्द घायलों को अस्पताल पहुंचाया गया। आखिरकार तीन साल से यहाँ की एम्बुलेंस कहाँ गई, इसकी तहकीकात होना जरूरी है। इस रास्ते के काम में नियमों को ताक पर रखकर यहाँ काम किया गया। काम करते समय धांधली की गई, जिसके चलते इस काम की पूरी जांच होना जरूरी है। इस तरह की मांग आंदोलनकारियों ने की है। पारशिवनी से BCN news के लिए रुपेश खंडारे।